Hello friends, welcome back to my channel. आज हम वाले हैं butter garlic noodles. ये noodles बहुत ही Testy है, तो आइए हम इसे बनाने की तैयारी करते हैं। इसको बनाने के लिए हमें चाहिए एक भगोना। हम उस भगोने में डालेंगे एक लीटर पानी। पानी को डालकर हमें इसे गैस पे चढ़ा देना है और इस पानी को हमें खौलने देना है। इसके बाद हम इसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे। ये जब खौल चुका है तो फिर हम इसमें noodles डाल देंगे। ये हमारा noodles है, ये धीरे धीरे इसमें उबलता जाएगा और ये नीचे होता जाएगा। और ये अगर नहीं हो पा रहा है तो आप इसे खुद से किसी भी चीज़ से कर सकते हैं। आराम से नीचे चला जाता है, अंदर सॉफ्ट हो जाता है, ये बिल्कुल भी नहीं टूटता है। इसी तरीके से नीचे करके हम इसे अच्छी तरीके से बॉयल होने देंगे। देखिए अब ये धीरे धीरे बॉयल हो रहा है। इसी तरीके से बॉयल होने देंगे। हम इसे बीच बीच में चेक करते रहेंगे कि बॉयल हो चुका है कि नहीं। ये देखिए, इसे देख के ही पता चल रहा है कि अभी बॉयल नहीं हुआ है, ये थोड़ा हार्ड है, तो हम इसे और बॉयल होने देंगे। थोड़ी देर के बाद हम एक noodles उठा के चेक करते हैं। जब हम इसे खींचेंगे ये थोड़ी देर बाद टच होके टूटेगा, इसका मतलब ये हो चुका है। एक भगोने में स्ट्रेनर रख के हम इसे छान लेंगे। अभी इतना ज़्यादा गर्म है तो हम इसमें एक ठंडे पानी से इसे अच्छे तरीके से धुल लेंगे। ये पूरा ठंडा हो जाना चाहिए, नहीं तो ये ओवर कुक हो जाता है। हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें हम एक टीस्पून तेल डालेंगे। तेल डालने के बाद हम इसमें butter डालेंगे। हमने इसमें तेल इसलिए डाला है क्योंकि butter जलने लगता है। इसे डालने के बाद हम इसे अच्छी तरीके से पिघला लेंगे। इसके बाद हम इसमें कुछ कटे हुए लहसुन डालेंगे। एकदम महीन कटे हुए लहसुन है। ये जब गोल्डन कलर के हो जाएंगे लहसुन हमारे भुनते हुए तो हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे। ये एक प्याज मैंने बारीक चॉप करके लिया है। इसे डालकर हम चलाते हुए हल्का सा ट्रांसलूसेंट होने का वेट करेंगे। ये जब ट्रांसलूसेंट हो जाएगा तो हम इसमें बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च डालेंगे। ये हाफ शिमला मिर्च है जिसे मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। और हम इसमें ये हाफ शिमला मिर्च लंबे लंबे पीसेस में कट कर डालेंगे। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो छोटी छोटी शिमला मिर्च ना कट करके डालें, आप लंबे लंबे शिमला मिर्च कट कर ही डालें, लेकिन मुझे ये पसंद है इसलिए मैं ऐसा करके डालती हूँ।
ये देखिए, ये हल्का सा सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसमें काली मिर्च डाल देंगे। काली मिर्च मैंने घर पर कूट के लिया है, आप भी ले, ज़्यादा फ्रेश होता है। फिर हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। ये कश्मीरी लाल मिर्च है, इसे ज़्यादा तीखा नहीं होगा तो आप आराम से एक टीस्पून डाल सकते हैं। इसके बाद हम इसमें कुछ सॉसेस ऐड करेंगे। टमाटो सॉस दो टीस्पून हमें लेना है। इसमें डालने के बाद हम इसमें डालेंगे चिली सॉस। चिली सॉस भी हम दो टीस्पून ही लेंगे। आपको तीखा ज़्यादा पसंद हो, आप थोड़ा अधिक कर सकते हैं। इसमें मैं सोया सॉस डाल रही हूँ, जो कि थ्री टीस्पून है, क्योंकि मेरा सोया सॉस थोड़ा लाइट था और विनेगर आपको टू टीस्पून डालना है। इसे डाल के अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। हल्का सा सॉसेस को चलाना है। उसके बाद हम इसमें noodles ऐड करेंगे। noodles आराम से स्ट्रेनर में हमने छान के रखा था, वो noodles हम इसमें ऐड कर देंगे। इसके बाद हम इसमें हल्का सा सॉल्ट ऐड करेंगे, जो कि noodles के साथ अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएगा। हम अब दो फॉक लेके इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। ये इस तरीके से बहुत ही आसानी से मिक्स हो जाता है, जिससे इसे चिपकने का कोई टेंशन भी नहीं होता है। तो आप भी इसी तरीके से मिक्स करें इसे। आप चाहें तो इसमें ऊपर से भी थोड़ा सा butter डाल सकते हैं, बट मुझे ज़्यादा butter पसंद नहीं है, इसलिए मैंने थोड़ा ही butter डाला है। अब ये मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें वन फोर्थ टी स्पून सॉल्ट और ऐड करेंगे। इसे डालने के बाद हम इसे हल्का सा फिर चला लेंगे। अब इस टाइम हमें फ्लेम हाई करके इसे चलाना है। पहले हमने थोड़ा लो फ्लेम किया था क्योंकि ये नीचे से चिपकने लगता है, तो इसमें आपको कोई प्रॉब्लम ना आए, इसीलिए पहले लो फ्लेम पे मिक्स कर लें, उसके बाद हाई फ्लेम पे करके अच्छे तरीके से चला दें, जिससे अच्छी तरीके से गर्म भी हो जाएगा और आराम से मिक्स होने के बाद Testy भी लगता है। इसको बनाते समय हमें कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहले ये कि हमें बॉयल करते टाइम इसे 90 परसेंट ही कुक करना है, ओवर कुक ना करें। और जब ये 90 परसेंट कुक हो जाए तो इसे आराम से स्ट्रेनर में छान लें और इसे ठंडे पानी डालें। और हाँ, कुक करते टाइम इसमें बिल्कुल भी आपको ऑयल नहीं डालना है, सिर्फ सॉल्ट डालना है। नहीं तो ऑयल डालता है तो ये बाद में चिपकने लगता है। और आप इसको स्ट्रेन करने के बाद ज़रूर ही इसमें थोड़ा ऑयल ऐड कर सकते हैं। और अगर आपका मन हो तो इसमें ऑयल ना ऐड करें। और अगर ये आप धुलने के बाद भी आपका चिपकता ही रहता है तो आप इसको आराम से पानी में ही पड़े रहने दें। फिर पाँच मिनट पहले निकाल के इसे आराम से इसको सर्व बना दें। आप इसी तरीके से इसे बनाएं। I hope आपको कोई प्रॉब्लम इसे बनाने में नहीं आएगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.